Hi amazing people, I hope कि आपकी लाइफ बहुत अच्छी चल रही है, आप सब बहुत खुश हैं और हमारे YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं बात करूंगा Germany के नए वर्क वीज़ा के बारे में जिसका नाम है Chancenkarte एंड इसको हम Germany का Opportunity Card भी बोलते हैं। और ये कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा वर्क वीज़ा है हमारे भारत के लोगों के लिए एंड दूसरी कंट्री के लोगों के लिए। एंड मेरे पास आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छी गुड न्यूज़ है एंड वो गुड न्यूज़ है Germany के लेबर मिनिस्टर की तरफ से, जिन्होंने ये कहा है कि मैं अपील करता हूँ कि जो भारत के जो स्टूडेंट्स हैं जो Germany में हैं, जो भारत के जो वर्कर्स हैं, वो Germany को छोड़कर ना जाएं, वो Germany में ही रहें, because हमें भारत के स्टूडेंट्स की, भारत के वर्कर्स की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। Because इस टाइम Germany बहुत बुरे टाइम से गुजर रहा है, Germany के पास बहुत ज़्यादा शॉर्टेज है एंड Germany नहीं चाहता कि कोई भी इंडिया का स्टूडेंट या वर्कर Germany छोड़कर जाए। आपको लग रहा होगा कि मैं खुद से सारी बातें बता रहा हूँ, बट ऐसा नहीं है। ये गुड न्यूज़ मैं आपको ऑनलाइन दिखाऊंगा एंड उसके बाद आप खुद से जब पढ़ोगे तो आपको भी यकीन आ जाएगा कि ये बिल्कुल सही है कि Germany इंडिया की इस टाइम इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा बढ़ गई है एंड Germany को ये पता चल चुका है कि इंडिया के जो लोग हैं वो पढ़े लिखे भी हैं एंड वो स्किल वर्कर भी हैं एंड वो बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर सकते हैं Germany की इकॉनमी में। Germany की जो जॉब्स खाली पड़ी उनको फिल कर सकते हैं और अपने नॉलेज से, अपने टैलेंट से, अपने स्किल से, अपने पावर से Germany को एक नई ऊंचाइयों पर लेकर जा सकते हैं। एंड ये सब कुछ पॉसिबल तभी होगा जब आप Germany का ये जॉब Opportunity Card अप्लाई करोगे, because ये एक ऐसा रास्ता है जिसके थ्रू आपकी Germany में एंट्री होती है, वो भी बिना किसी जॉब के। यानी कि जितने भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं उन सबके सबका रास्ता एक ही है और वो है Opportunity Card. Because इस वीज़ा को जब आप अप्लाई करके जाते हो तो ही आपको सारी जॉब आसानी से मिल जाती हैं और Germany खुद से आपको you know welcome कर रहा है, आपको खुद से बुला रहा है, अपील कर रहा है। तो ये कितनी खुशी की बात है हमारे इंडिया के लोगों के लिए कि Germany खुद से बोल रहा है कि आप सब आइए और आने के बाद यहाँ से मत जाइए, क्योंकि दुनिया की दूसरी कंट्रीज़ पर हमें इतना भरोसा नहीं है जितना हमें इंडियंस पर भरोसा है। तो कहीं ना कहीं ये बहुत अच्छी न्यूज़ है। तो मैं सबको एनकरेज करूँगा कि सब इस वीज़ा को अप्लाई कीजिए, जल्दी से जल्दी अप्लाई कीजिए। एंड अगर आपको कोई कन्फ्यूजन है इस वीज़ा को पाने के लिए तो नंबर आप हमारे स्क्रीन पर देख सकते हैं, हमारी टीम को कॉन्टैक्ट कीजिए, because हमने बहुत सारे क्लाइंट्स को पहले वीज़ा दिलाया हुआ है, तो हमें पूरी तरीके से पता होता है कि Chancenkarte कैसे आपको मिल सकता है, तो हम आपको भी दिला सकते हैं। हमें अप्रोच कीजिए और हमारा Instagram का अकाउंट ज़रूर देखना Future Abroad25, because हम हमेशा बताते हैं कि हम भी Germany में रहते हैं। हमने अपने Instagram पर बहुत सारी वीडियोज़ एंड पिक्चर्स पोस्ट किए हैं, एक बार उसको देखोगे तो उसके बाद आपको भी यकीन आ जाएगा, तो उसके बाद आपको भी आसानी रहेगी। सुनाओ, अब टाइम वेस्ट नहीं करता, अब मैं आपको सीधा ऑनलाइन लेकर चलता हूँ, वहाँ पर ही मैं आपको ये गुड न्यूज़, ब्रेकिंग न्यूज़ दिखाता हूँ एंड आप खुद से पढ़ लेना, उसके बाद आपको यकीन हो जाएगा। तो इसको पढ़ने के बाद आपको भी अच्छा लगेगा कि चलो हमारी बहुत ज़्यादा कदर है, Germany हमें बुला रहा है। So now let me show you this good news, big news online. So now आप देख सकते हो अपनी स्क्रीन पर, ये है द टेलीग्राफ, ये बहुत ही फेमस न्यूज़ एजेंसी है, इन्होंने यहाँ पे ब्रेकिंग न्यूज़ दी है, इसको आप खुद से भी पढ़ सकते हो अपनी स्क्रीन पर। यहाँ पर लिखा हुआ है Germany appeals to Indian science migrants to stay as it faces English speaking exodus. कहने का मतलब यह है कि Germany अपील कर रहा है भारत के जो साइंस माइग्रेंट्स हैं कि वो Germany के अंदर ही रहें और वो किसी दूसरी कंट्री में ना जाएं। और यहाँ पे लिखा है मंडे जुलाई 15, यानी कि लेटेस्ट अपडेट मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ब्रेकिंग न्यूज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। एंड यहाँ पर आप पढ़ सकते हो सारी की सारी ब्रेकिंग न्यूज़ जो आपको जानना बहुत ज़रूरी है। Germany's labour minister has urged Indian scientist to please stay in the country as Britain and other English speaking nations are luring them away with better job offers. यानी कि Germany के जो लेबर मिनिस्टर हैं, ये लेबर मिनिस्टर हैं Germany के, आप देख सकते हो मिस्टर हाइल, एंड इन्होंने यहाँ पे कहा अर्ज मानी यानी कि गुहार लगाई है भारत के साइंटिस्ट से, प्लीज़ आप यहाँ पे स्टे कीजिए, आप किसी और दूसरी कंट्री में मत जाइए, हमारी कंट्री में रहिए। यहाँ पे लिखा हुआ है Heil issued the plea as his economy struggles with a shortage of biotechnologist, physicist and computer scientist. यानी कि जितने भी इस टाइम Germany में, अ, बहुत सारी जो साइंस से रिलेटेड फील्ड्स हैं उसमें बहुत सारी शॉर्टेज है, क्योंकि यहाँ पर अभी बहुत सारे लोगों को इनकी ज़रूरत है, जो फिजिसिस्ट हैं, बायोटेक्नोलॉजिस्ट हैं, कंप्यूटर साइंटिस्ट, यानी कि कंप्यूटर की जो फील्ड के लोग हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा डिमांड है यहाँ पर Germany के अंदर। और यहाँ पे लिखा please stay, Germany needs you, यानी कि मिस्टर हाइल से during a visit to Freie University Berlin में इन्होंने कहा था please stay, Germany needs you, यानी Germany को आपकी ज़रूरत है, प्लीज़ यहाँ पे आप स्टे कीजिए। एंड यहाँ पे लिखा हुआ है due to demographic changes Germany is dependent on more immigration but people also have to stay. यानी कि मैंने हमेशा बताया कि Germany में इस टाइम Germany बहुत डिपेंडेंट है Foreign Workers पर, एंड साथ में Germany चाहता है कि आप आ रहे हो तो यहाँ पर स्टे करो। एंड इसलिए मैं बोल रहा हूँ Germany में जितने भी लोग आ, नहीं आ रहे, अगर आप आओगे तो यहाँ पे स्टे कर सकते हो, यहाँ पर रह सकते हो, आपको ये भगाएंगे नहीं, आपको यहाँ से निकालेंगे नहीं, तो ये खुद लाइन पढ़ सकते हो। But people also have to stay, यानी कि आपको स्टे करना पड़ेगा Germany के अंदर। आगे लिखा है according to Die Welt, a broadsheet newspaper, Germany is finding it difficult to retain such workers as they receive better offers in English speaking countries both in Europe and beyond. कहने का मतलब यह है कि बहुत सारी कंट्रीज ऑब्वियसली इंडिया के जो लोग हैं उनको अट्रैक्ट कर रही है कि हमारी कंट्री में काम करो, हमारी कंट्री में आओ। तो Germany को भी पता है कि भाई जर्म इंडिया के वर्कर्स की बहुत ज़्यादा डिमांड है पूरी दुनिया में, भारत के जो टैलेंट है उसका लोहा माना जाता है। तो आप, आपको खुद प्राउड होना चाहिए इंडिया के लोगों की, आपकी कितनी डिमांड चल रही है कि Germany आपको रोकने के लिए पूरी तरीके से बोल रहा है, रिक्वेस्ट कर रहा है, अपील कर रहा है। आगे लिखा हुआ है Germany has been trying to reverse that that trend by promoting the country's country's high wages, healthy work-life balance and superior air quality. While Mr. Heil has been on diplomatic charm offense offensive in India, which he visited last year and where he is due to return to New Delhi this October for further discussion about increasing skilled migration to Germany. कहने का मतलब यह है कि Germany बहुत कोशिश कर रहा है कि हर तरीके से Germany को एक अच्छी कंट्री मतलब प्रेजेंट किया जाए, अच्छी अच्छी सैलरी यहाँ पे मिले, अच्छी लाइफ आपकी हो। एंड साथ में ये इस इस साल अक्टूबर में इंडिया आने वाले हैं, दोबारा से भारत से डिस्कस करेंगे स्किल्ड माइग्रेशन पॉलिसी को लेकर। तो ये कहीं ना कहीं बहुत अच्छी खबर है कि ये इंडिया में आ रहे हैं, इसी साल अक्टूबर को आएंगे और डिस्कस करेंगे। आगे यहाँ पे लिखा हुआ है, According to the German Economic Institute, the number of highly skilled Indian workers coming to Germany last year increased by 36,291, while 56% of all Indian migrants in Germany are classified as highly skilled professionals. यानी कि लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। इस टाइम Germany में छत्तीस हज़ार लोग ज़्यादा आए हैं एंड ये सबसे बड़ी बात देखो 56% उन्होंने कहा है कि जितने भी लोग रहते Germany में रहते हैं 56% इसमें से हाईली स्किल्ड प्रोफेशनल्स हैं। यानी कि इस टाइम भारत की ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्किल्ड वर्कर हैं Germany के अंदर। तो ये Germany इंडिया की पावर को समझता है इस टाइम। और यहाँ पे लिखा हुआ है the people who come here are above average in terms of education and they earn significantly more than migrants from other countries, said German Economic Institute. कहने का मतलब यह है कि भारत के लोग जो यहाँ पर आते हैं उनको सबसे ज़्यादा सैलरी मिलती है Germany के अंदर, क्योंकि Germany में इंडिया के लोगों की, इंडिया के टैलेंट की, इंडिया के वर्कर्स की बहुत ज़्यादा डिमांड है। सो आई थिंक मैंने बहुत अच्छी गुड न्यूज़ आपको दे दी है। Germany के जो मिनिस्टर हैं ये आपको खुद ही बोल रहे हैं कि हमारे पास आइए और हमारी कंट्री में रहिए, स्टे कीजिए। तो आई थिंक कितना अच्छा है आपके लिए, कितना अच्छा मौका मिल रहा है कि आपको Germany बुला रहा है इंडिया के वर्कर्स को। तो भारत में जितने भी लोग हैं जिनको बाहर आना है, Germany का ये Chancenkarte अप्लाई कीजिए, Germany में आइए एंड यहाँ पे स्टे कीजिए ताकि आपकी लाइफ अच्छी हो जाए एंड Germany को भी फ़ायदा हो। तो इस अच्छी गुड न्यूज़ का आपको ध्यान रखना है। सुनाओ, आपने खुद अपनी आंखों से देख लिया है, आपने पढ़ भी लिया है एंड ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। तो जितने भी हमारे भारत के वर्कर्स हैं जो इंडिया में हैं, जो बाहर जाना चाहते हैं, काम करना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, तो Germany को आपकी ज़रूरत है और आपको Germany की ज़रूरत है। तो दोनों मिलकर कहीं ना कहीं आपका भी भला होगा एंड Germany को भी फ़ायदा होगा। तो आप टाइम वेस्ट मत कीजिए, किसी दूसरी कंट्री के चक्कर में मत पड़िए, सीधा Germany पर फोकस कीजिए एंड इस Chancenkarte को अप्लाई कीजिए ताकि ये आपको वीज़ा मिल जाए एंड उसके बाद आपके जो भी फ्यूचर के सपने, अच्छी लाइफ, अच्छा पैसा, अपनी फैमिली को अच्छी ज़िंदगी देना, तो सारे सब कुछ पूरे हो सकते हैं। तो बस यही थी गुड न्यूज़, आपको आई होप समझ में आ गया। तो हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, हम ये आपको वीज़ा दिला सकते हैं, जैसे हमने बहुत सारे क्लाइंट्स को पहले दिलाया है। हमारी टीम को कॉन्टैक्ट कीजिए, हमारा Instagram ज़रूर देख लेना FutureAbroad25। And thank you so much आपके कीमती टाइम का, best of luck and please हमेशा अपना ध्यान रखिए।